आओ सुनिये मनमोहन बावा दी कहाणी नीलमा आधकथन समा सन तेरा सौतों तेरा सोद्दास इस्वी कुझ इतिहासिक कटनामा ते अदारत एस कहाणी दी पिट पूमी सनाम, संगरूर, बरनाला, समाना अते दीपालपुर हुन पाकिस्तान विच इस दा मुख पातर, मलिक ग्यासुदीन तुगलक, जो बाद विच दिल्ली दा सुल्तान बणया, अते जो प्रसिद सुल्तान मुहम्मद तुगलक दा बाप सी जिस वेले दी एकटना है, उस वेले मलिक ग्यासुदीन दिपालपुर्दा मुक्ती सुबेदार सी अते लोकाँ वेच मलिक तुगलक करके जानेया जान्दा सी समाना दी राजकमारी नील मानु वेख के मलिक तुगलक नू चितोड दी राणी पदमनी दी कटना याद आ गई पर ना ओ अलावदीन खिलजी सी अते ना नील मा पदमनी खिल जी ने जद पद्मनी नुँ प्रापत करनली चितोड ते हमला कीता ता मलिक तुगलक उस दे नाल ही सी राणी पद्मनी दी चिता चो उठ दिया लाटा वेक के उस ता दिल कम बुठिया सी राजपूत राजपूत ही हुन्दे हन जे ओ अपनी निजी मर्दान की अते राजपूती शान वाली पावपता छड के दिमाग नाल जंग कर दे ता तुर्क कदी इना ते हावी नहीं सन हो सकते ए हाले वी अज तों एक हजार वरे पुराणी प्रमप्रा वाली लड़ाई लड़दे आरे सन अज ती युद नीती अते युद कलातों बिलकुल बे खबर नीलमा समाना दे राजा सूर्जन मल पट्टी दीती सी होरवी पैना सन उस्तियां उस वरगियां सोणियां पर नील मादियां सागर वरगियां डूंगियां अखां उस ती चाल उस ती सूजबूज उसनू अपनियां पैना तो वखरोंदियां साल। मलिक तुगलक ने उस पारे सुणियां ते बौत सी पर वेखन अते गल्ला करन दा मौका एकको वारी ही मिलेया सी उसनू। उस दिन मलिक सदारन कपड़े पाई नहर दी खुदाई दा जाइजा लेंदेयां नहरांदे दरोगे नाल गल्ला कर रहा सी के उसने एक राजपूत इस्त्रीनू कुझ सैन का नाल कोडे ते ओंदियां वेख्या। उसनू वेख्ते आईयों समझ गया के ए नीलमा दे इलावा होर कोई नहीं हो सकती। उस वेले ओ उन्जवी समाना दे इलाके विच्छी सी। नीलमा ओना कुल पुझजन ते कोडे तो उतरी ता सार्याने अदबनाल से चुका लेया सिवाई मलक तुगलक दे। नीलमा ने मलक नू अणवेख्या कर देयां द्रोगे तो नहर दी खुदाई बारे तिन चार सवाल पुझछे। फिर बोली मेरे विचार विच जै तुसी नेर दा रोख थोड़ा जया मोड के ओस दा पाणी इससे द स्रोवर च पादेओ ते फेर ओस स्रोवर चो नेर कड़ू ता चंगा रहेगा। इस नाल स्रोवर दा केरा काफी वड़ा हो जाएगा ते सुक्के दे दिना विच लोकी इस चो पाणी लाय सकनगे। दरोगे ने पहला नीलमा वाल ते फेर मलक तुगलक वाल प्रशन परिया नजरा नाल तक्या। जिवे तुसां के मैं नीलमा देवी हां। जिस तरां सुणया सी ओस तों वद पाया। नीलमा दियां अखां दी डुंगयाईच ओस ने ओ कुछ वेख्या जो शायद होर किसे ना वेख्या हुवे। हर रात ओस ती मूरत मलक दियां अखां सामने आ खड़ी हुंदी। गवाच्या गवाच्या रेंदा अते समाना दे इलाकेच जान दे बहाने लबदा। सिपा सलार रजब अली उस्ता छोटा बराजी, दो तिन वरे छोटा अते दोस्ता वरगा, अनेका लड़ाईया लड़ियां अते अनेका उतार चड़ावेखे साम इकठ्या, रजब देवारवार पुछन ते मलक बोलिया, तेरी परजाईनू फोथ होयां पंच वरे बीद ग मैं ता पहले ही क्या सी कई वार पर तुसी, मैं सोचता हां के असी ये थोंदे राजयां राणया नाल अपने रिष्टे काइम करिये, ता सियासत दे पक्खों साडियां बामा मजबूत होन कियां, साडि मावी ते लहौर दी जटी सी, तुसी असली गल्दसो बरादर, नीलमा बारे थोड़ा बहुत अनुमान, पहलना तो ही सी, मैं समाना दे राजा सुर्जन मल पट्टी दी दुखतार, नीलमा बारे सोच रहा हां, बहुत सहीन अते खुबसूरत है, तेरा की विचार है इस बारे? तुसा इरादा बनाई लिया है ता मेरा विचार क्यों पु ते सवाल सिर्फ राणा दी रसामंदी दाई नहीं, ता होर किस दा? राजकमारी नीलमा वी ते इनकार कर सक दी है, नीलमा? हाँ, नीलमा, बहुत खुददार आरत है उ, राणा दा कोई पुतर नहीं, ओस्ती था, नीलमा ही राज दे कामकार संबाल दी है, इस दे इलावा पट नेर अते बीका नेर दे राजया दियां खां लगियां हुईयां ने सुथते, कुछ देर दोवे चुप रहे, फेर रजब बोल्या, तुसी ते यावे कबरा रहे हो पाई जान, इनी कबरा आटता मैं तो हडेच मंगोला नाल जंग कर दियां भी नहीं वेखी, तुसी पैगाम ता पेज के वेखो, फेर जिवें जवाब आवेगा, ओसे अनुसार सोच लमागे। जवाब दित्ता राणा ने, बस, समझो के साधी पेशकश ठुकरा दिती, मैं जवेखो बोले, लफ्स सुन्दा चौन्दा हाँ, हूब हूब लफ्स, मलेक अपना दिल करड़ा कर दियां बोलेया, रजब ने आख्या, ए ठीक है के अज तोहडे अधीन हाँ, पर असी राजबूत हाँ, अपनी कैरत्ते मरना भी जान दे हाँ, कैंदियां कैंदियां, ओ रुक गया, हाँ, अग्गे बोलो, रुक क्यों गये, ओ साख्या होवेगा, मलेक तो गलक मलेच ही नहीं, गुलाम दी अलाद है, हाँ, तक्रीब नहीं कुझ, उन्हे भी आख्या, बस, रैन दे, मलेक उसनों विच्चों ही टोकद्यां बोलेया, मैं जानदा हाँ, गेकी क्या होवेगा, ओ इसते बोलांच क्रोध कट, अते उदासी, ते बेबसी, ज्यादा सी, तो हडेवल वे कहरानी हो रही है मैंनू, कुझ ते करनाई पवेगा सानू, हुण तक ता एक खबर समाना तो लेके लहौर तक फैल चुकी होवेगी, हकुमता सिर नीवा करके नहीं चल दिया, मलेक तुगलक ने रजबवल गौन अलतक्या, अते अपने शब्दां ते जोर पौन्दियां बोल्या, जे तु ए सोच रहा हुँए के मैं राणा ते हमला करके नीलमानू जबर्दस्ती चुक लेआवा, ता इसनू विसार दे, राणा साड़े अदीन है, ओस्ती रियाया साड़ी रियाया, ओस्ती फौज, साड़ी फौज, ओधरू तारगी अते तारक बेग अपनिया मंगोल फौजा लेके हिंदोस्तान वाल वद रहे हन, एस वेले सानू राणया दी दोस्ती दी लोड है, दुश्मनी दी नहीं, रावी चनाब दुआब विच वस्ते खोखरा नाल, इना दे डूंगे ते पुराणे समंध ने, एओ ही खोखर ने, जिना मोहम गोरी ते कई वारदांद खटे कीते सा, मलिक तुगलग रजब नू पंजाब दी राजनीती समझांदेयां बोलेया, याद रखो रजब, अमन अते राजती मजबूती दी छत, सूजदियां कंदा ते खड़ी हुंदीया, रजब ते आनना सुनदा जारया सी, पर, पर जे ह अलात इस तरा नावी हुंदे, तावी इस तरा ता जोर जबर मेरे सुबादे विरुद्ध है, उखाफी देड तक इस पारे अते मुंगोलां दी लडाई बारे गल्ला कारते रहे, पर किसे नतीजे ते ना पहुंच सके, अपने वड़े प्रानू दुखी वेख के, रजब इस अब कुछ त्यांच रख दिया, मलिक ने लगान दी उगराही टिली रखन दिया हधायता दितिया हुईयां सन। जोकनो अनुमान सी के एवधी कियां क्यों हो रहे हन, राणा वी समझता सी अते नीलमा वी, पर सब चुपसन। मैंनू पुछता लिया हुंदा, हाले मैं जियोंदा हां। नीलमा ने वेधना परिया नजरा नाल उस वाल तक क्याते बूली, जो खबर तो हानू मिली है, ओ सच नहीं। की तू मलक तुगलक नू मिलन नहीं जा रही, आखर असी राजबू तां। अग्गे केंद्या, ओ चुप हो गया, मलक तुगलक दी ए मजाल नहीं क्यों नीलमा नू मिलन दा सद्धा पेजे। तां फेर उसनू मिलन दा संदेशा मैं पेजिया सी, तूं पेजिया सी, खोल खड़ी मा बोली, की तेन्नू कोई परवा नहीं राजबूती मर्यादा दी, अपने गौरव दी? कुझवरे पहलना, रावी पार जद मंगोल साड़े जीजे नू मार के, अथे पैन ग्यातरी देवी नू चुक्के लै गए, उस विले किसे नू राजबूती मर्यादा दी चिंता ने नहीं सताया? उस विले जंग सी, मजबूरी सी, मा बूली, ते एस विले? बैस्च तेरे तो पार पौना असंभव है, मा हथ्यार सुट द्यां बूली, सिद सरोवर कोल, सिद्धा दे डेरे तो कुझ दूर, एक बोड थले, आप दे पूरे जाहो जलाल विच, अपने कुझ जान सारी सैन क का नाल, मलिक तुगलक खडा सी, कुझ दूर उस ने पालकी नू ओंद्या वेख्या, नाल कुझ राजपूत कोड सवार, उस दा अनुमान सी, के नील मा हमेशा वांग कोडे ते सवार आवेगी, चाली पंजा कदमा दी विथ ते पालकी रुकी, विच्चो नील मा निकली, स अते तड़क दे दिल नाल, नील मा दी उड़ी करन लगा, नील मा ने ओंद्या ही जुरूरुत तो ज्यादा चोग के तिन वार अदाब कीता, ते सिर्चुका के खड़ी हो गई, मलिक उस दा पाब कुझ कुझ समझ देयां बोलिया, तुसा मैनू याद कीता, मैं मश्कूर ह बांदी हाजर है, ओ उसे तरह सिर्चुकाई खड़ी रही, मैं समाना दी राजकुमारी, अते राणा सुर्जन माल पट्टी दी पुत्री नाल मुखातब हां, किसे बांदी नाल नहीं? असी तो आड़े अदीन हा, तुसी दिल्ली दे सुल्तान अलावदीन खिलजी दे नुमाइन दे, उस सुल्तान खिलजी दे जिसने हजारां राजपूत ते मुसल्मान सैनकानू लड़न मरन अते महराणी पदमनीनू सती होणते मजबूर कीता, लगदा सी नीलमाचंगी तर त्यारी करके आई सी, अते शब्दानू चुण-चुण के वरत रही सी, मलिक तुगलकता सिर्फ शरम नाल चुक गया, ओ बोलिया, मैं सुल्तान दा स्यासी नुमाइन दा हा, उस्ते निजी आचरन दा नहीं, तुसी हाकमो, ताकतवरो, जो चाई कर सक देओ, मैंनू क्यों पुच्छते ओ, मलिक समझता सी, के नील मा एक कुछ कहन नहीं आई, ओ बोलिया, तुसी चंगी तरह जान देओ, के इस तरह दा जोर जबर, मेरी शक्सियत दा हिसा नहीं, सिद्धे तरीके नालना से, उल्टे तरीके नालता है न, ओ जबरदस्ती लगान उग्राणवाल संक कर दियां बुली, मेरे प्रारजब ने जो कुछ कीता, उस बारे मैंनू कोई खबर नहीं सी, पता लग दियां ही मैं उसनू रोक दिता सी, मैं शुकर गुजार हां, देखो राजकुमारी नीलमा देवी, ओ कुछ उतावला हुन दियां बूलिया, मैं सिरफ एक मुक्ती दी ह ऐसी अच नहीं, एक इनसान देता और थे तोहड़े समने खड़ा हां, इस दे इलावा कि तुसा मेरेच कोई गुण, कोई अच्छाई नहीं वेखी, जे ना वेखी हुन दी, ता सारे व्योहार शिष्टा चारते आके, तोहड़े समने ना खड़ी हुन दी, मैं तोहड़े ह पासले दी दाद देंदा हां, हुन जे इदर उदर दियां गल्ना ना करके, ए दसन दी मेरबानी करो, के अज तो सां किस तरा इस घुलावनों याद करके, इस दी इस्दत अफजाई कीती, ता मश्कूर हुआँगा, मेरिया कुझ शर्ता हन, बोलो, मैं छेती सुड़ना चा पूरा करना तो हड़े वस्च है जा नहीं, पर तो हड़े हेत च जुरूर है, मेरे सबरदा इम्तिहान ना लवू राजकुमारी, ता सुणो मलिक्या सुधीन तुगलक, मंगोल सैनापती तारक बेग, अते तारगी बेग, एक बार फेर, अपनिया मंगोल फॉलजान लेके, दिपालपूर समानावल वद रहे हन, तो हनु पूरी जानकारी होवेगी इस पारे, मैं चंगी तरा जानदा हा, ते एवी क्यो चनाप दर्याप पार कर गई हन, अते मैं मुल्तान दे अमीर नो फॉजी त्यारी करन लेई सुने आवी पेश दिता है, मेरी सहायता लेई दिल मैं थोड़ा बात इस पारे वी जानदा हा, मैं नू इना दोहां दे सिर चाहिदेने, मैं उना दे सिर समाना अते दिपाल पुर्दे मुख द्वार ते लटक दे वेखन चौनदी हा, नीलमादियां अक्खाँच क्रोध चलग रहा सी, बोलो, कर सकोगे मलक तुगलक, मलिक त तक उस वल वेखता जारया सी, नीलमादे पाख दे रोबदार चेरे नू वेख के उसता दिल फखर नाल पाराया, अते मन ही मन ओ उसनू अपनी बेगम दे रूप विच विखन लगा, सोचाच पैगए, शायद बहात मुश्कल शर्त रख दित्ती तो अडे सामने, मुश्कल है जां असान, पर मैं सोच रहा हां, मंगोला दे विरुद एस जंग विच, जैसल मेरतों लेके बठिंडे तक दे अनेका राजपूत राजे, ते सरदार शामिल होनगे, एग आल तुसीं किसे राजपूत सरदार नू भी ता कह सक दे सी, इस लई के इस दी संभावना मैनू तो हाड़े तो है, मंगोला ने सिरफ राजपूता दे इजजत ही नहीं, पंजाब दी आबरूनू मिट्टी चरू लेया है, मैनू एसास है इस कालता, अते अफसोस वी, के अन्नी इजजत रुलन तो बाद वी, जे मेरे पिता, अते साख संबंधी चुप रहके, एशो अश ती जिन्दगी बसर कर रहे हन, ताओ मंगोला तो बदला लैंड जो गई नहीं, कुझ पल दोहां विचकार चुप वरती रही, फेर मलक बोलिया, जिना लफसानाल राजकुमारी ने बंदे दी इजजत अफसाई कीती, बंदा उस दे काबल नहीं, मैं नहीं जानदा के अल् तर्ती ते एक लाना थान, जिस जमीन तोईना दे कोड़यां दे खुर लंग जान, ओ तर्ती बंजरो जान दिये, मेरी ते दिली ख्वाहिश है के इकवी मंगोल पंजाब दी तर्ती तो वापस ना जाए, ताँ तो हाननु मेरी शर्त मन्जूरे? नई, नई? नई? नीलिमा हैरान हुंदियां बुली, मंगोला ना लड़ना मेरा फर्ज है, अते उन्ना नु मौत दे काट उतारना मेरी दिली इच्छा, मलेक मुस्क्रोंदिया होयां बुलिया, मैं तो हाननु किसे शर्त जा मुझबूरी जजकरना नहीं जान्दा, ये मेरी साफ कोई मौफ होवे, त मैं कहांगा, मैं तो हनु पूरे माननाल चाया है, मैंनु दिली राहत ओदोई मिलेगी, जदों तुसी बंदन रहत पूरे माननाल, मेरी मौबबत नु कभूल करो, मैं राजकुमारी नीलमानु नहीं, उस्ते मननु जितना चौंदा हां, एस तो पहला, नीलमा दे मन विच उस्ती बहादुरी, इमानदारी अते उस्ती शक्सियत प्रती कदर सी, पर होन उसनु लग गया, जिवें उस्ते संबने एक पूरन मनुख खड़ा है, ओ आदमी, जिस्ती उस्ते पोले मनने कदी कल्पना ही कीती सी, ए मेरी शर्त पूरी करे जाना, मैं हमेशा ही उसलई, की स सोच रहे हो, मलिक ने उस्ते ख्यालांदा सिलसला तोड़ दिया, पुछेया, मैं तो हडियां पावनावादी कदर कर दी हां, कहन दिया, नीलमा ने अपना सिर्चुका लेया, इस सिर्चु कॉन, अते कुछ देर पहलना सिर्चु कॉन्च किनांतर है, मन ही मान खुश हुन मंगोला विरुद्ध कूच करन लेई, एक विशाल सैना त्यार खड़ी सी, दिल्ली तों खिलजी सुल्तान ने मलेक काफर नो एक मजबूत तुर्की फौज देके मलेक तुगलक दी सहायताली पे जया सी, तुर्का दे इलावा, राजपुताने दे राजपूद, कगर अते रावी विशकार वस दे जट, दिल्ली अते पर्थपुर्दे गुजर, कुल्लू कांगडे दे किरात, एक सच मुच हिंदोस्तानी फौज सी, हिंद नू मंगोलां दी लुट मारतों बचौन लेई, फौज दे कूच करन तों पहला, नीलमा ने सुनाम दे तुल्लुकदार, कुर्बान अली नू अपने कोल बुलाया, ए ओस्ती सहेली दुलारी बाईदा पती सी, जात दा चीर अते मलिक तुगलक तों सुनाम दी तुल्लुकदारी प्रापत किती सी, सड़े छे फुट उच्छा कुर्बान अली नीलमा अगे सिर्चुकौन दे बुलिया, इस ना ची तों सिर्वी हाजर है, तुसी सुनिया इह होवेगा, के मुल्तान दा अमीर मुगलाटी मलिक तुगलक तों नराज है, के सुल्तान खिलजी ने उस्ती बचाए मलिक तुगलक नू इस मुहिम दा सैनपती नियुक्त कीता, हाँ, सुनिया ता कुछ एसे तरह है, उस दा विच गुर्बान अली अपनी जानकारी जाहर करतेयां बोलिया। मैंनु सू मिली है के कुझ राजपूत सरदार मुल्तान दे अमीर नाल मिलके मलिक तुगलक नु कतल करन दी साज़श बनारे ने। पर इस विच्चता उनादा अपनावी नुकसाने, तुगलक ती मौत ता मतलबे मंगोलनादी जित, तबाही ती लुट मार, मंगोल किसे दे यार नहीं। पर इस विच ता उनना दा अपनावी नुकसाने, तुगलक नू मारन दी व्योंत, जंग खतम हून तो बाद है, जो दो मलिक हर खत्रे तो बेखबर, फते दे जशन मनाओंदा वापस परत्रया हुवेगा, ओ, कुर्बान अली दे मुऊ निकलिया, फिर कुछ देर रुक के जम्मेवारी सौब्ती हां, ते तियान रखना, के एस दी पिनक, मलिक नू जंग तो पहला नहीं पहनी चाहिए, इस नल संपूरन सैनक जथे बंदिज, फोट अते कमजोरी पैदा हो सकती है, मैं समझ गया राजकुमारी, कुर्बान अली बुलिया, फिर कुछ सोचन तो बा दियां मारे आ गया, जे चाहू ता लड़ाई शुरू होन तो कुछ देर पहला, मलिक नू एस बारे दस देना, इस दा फैसला मैं तो हाड़े दे चाट दियां, उन्च मैन विश्वास है, के तुसी सही सलामत वापस परतोगे, एक महीने तो उपर हो गया सी, मलिक तुगलक दिपाल पुर्टो कूच कीतेया, कदी हिंदोस्तानी फौजां दे हारन अथे कदे जितन दियां खबराउं आंदियां, दोहां पासें दा काफी जानी नुकसान होया सी, फिर सुनन चाया के मंगोल सैनापती तारक बेग अथे तारगी बेग ने सुला दी खातर मिलन दा सु पिशेस लेवी के ओस ते जसूस अपने मंतव विच काम्याब हो गई सा, मुल्तान तो कुछ दूर ना हर कोट दे मैदांज दोहां दी मुलाकात होई, तारक बेग ने परस्ताव रख्या के एमें दोहां पासें दा जानी नुकसान करन करौन दा की लाब, ते मांग कीती के जे ओसनू इन्ना तान, इन्ना सोना अते इन्ने कोडे दे दित्ते जान, ता हो वापस परत जाएगा, मलिक तुगलक ने उत्तर चाख्या, अवल ते मैनू तो हाडियां ए शर्ता मन्जूर नहीं, पर जे ए मुम्किन भी हो जाए, ताकी यकीन के तुसी चुप चाप वाप परत जाओगे, जा मुड़के नहीं आओगे, कि तुहानू साधी जबान तेत बार नहीं, ए मंगोला दी सरासर तोहीन है, मंगोला दे पिछले कारनामे मैनू मजबूर कर रहे हन, ए कुछ कैन ले, कि तुहाड़े पिता ने मुल्तान दे राजिनाल इस तरह नहीं सी कीता, ता फिर ठीक है, मैं ता तो हाड़ी पलाई लेही कह रहा सा, जे तुसी अपनी तबाई वेक्रना चौन दे होता, एसे तरह से ही, मैं एक होर सो जाओ पेश करता हा, मलिक तुगलक ने तारक बेग दियां अखांच अखां बॉंदयां आख्या, आस है, बहादर तारक बेग अपने बाजुआ दी ताकत ते काफी फखर होवेगा, सुनके सारे सारो के खड़े हो गए, तारक बेग ने तिखिया नजरा नाल, मलिक तुगलक वल तक्या, अथे फिर कोल खड़े अपने प्रा तारगी बेग वल, क्यों, सोच्चा विच पैगए, जे मैं मार्या गया, त जिन्ना तन सोना कोडे आद बारे क्या है, तो हन्नू मिल जानगे, जे मेरी जित हुई, ता मंगोल सैना चुप चाप खाली हत वापस परत जाएगी, मलिक तुगलक ने अपने प्रस्ताव नू सपष्ट कर देयां आख्या, हजारां सिपाईयां बहादर सर्दारां दे समने दित्ती वंगार नू तारक बेग किमें कार कर सकता सी, उन्जवी उसनू बड़ा मान सी अपनी शम्शीर बाजी ते, तुर्किस्तान फारस अते अफगानिस्तान दियां अनेका सैनावा नू मात दित्ती, अते सैंकडे योद्यां दी रत नाल नहाई सी उसती तल्वार, जिनानू बच्पन्तों ही अपने मालिक लेई जान कुर्बान करन दी तालीम दिखती जान दी, अते जिना दे नाम तो सारी दुनिया दे बादशा कंब दे सन। दोहां दियां तल्वारा म्यांचो निकलाईयां, तुगलक मन ही मन्च खुश सी के ओसते नीलिमानाल वादे दी काम्याबी दा अफसर उसते रूबरू है। पैंतरडे तो लड़ खडाओन लगण। इसे तरांदे एक अफसर दा उसने पूरा फाइदा उठाया अते पैंतरडा बदल के एक ऐसा वार कीता के तारक बेग दा सिर्फ ताड़तों चुदा होके तर्बूज वंगु तर्ती ते आडिका। जिस वेले मलिक तुगलक अपनी काम्याभी ते खुश मिट्टी च लिबडे तारक बेग दे सिर्फल वेख रया सी। गुसे अते दुख नाल लाल पीला उस्ता प्रा तार्गी बेग तलवार कड के मलिक तुगलक उते तुट पया। पर कोल खड़े कुर्बान अली ने उस्ता वार रस्ते विची रोक लिया। दूजे ही पल तार्गी बेग दा सिर्वी अपने प्रादे सिर्णल जार ते फेर हिंदोस्तानी फौज मंगोलां ते टुट पई, जान बचा के पज दे मंगोलां दा दूर दूर तक पिछा करके उना नू मौत दे काट उतार दिता गया, अते उना दियां खोपडियां मुलतान दे किले दियां कंदाच चिन दितियां गईयां जदों खुशी दे चंडे लहरोंदियां हिंदोस्तानी फौजां दे पाल पूर परत्रेयां सान ता योजना अनुसार मुलतान दे अमीर मुगलाटी ने कुछ राजपूत सर्दारा नाल मिलके मलिक तुगलक नू मारंदी कोशिश कीती पर नाकाम्याब रहे कुरबान अली ने पहला ही मलिक तुगलक नू खबरदार कर दिता सी अमीर मुगलाटी नू अते कुछ राजपूत सर्दारा नू बंदी बनाले आ गया एक सैनिक सुने हा लेके राजकुमारी नीलमा कोल आया के मलिक तुगलक राजकुमारी नू तारक अते तारगी बेग दे सिर पेंट करना चौन्दा है उना दोहां सिरानू समाणा नगर दे मुख दवार दे, बांसां दे सिर्यां दे टंग देवू, अते आखो, के राजकमारी नीलमा खुद उना दा स्वागत करन आ रही है नीलमा दी पैन अते पिता ओसते समने आ खड़े हुए, पिता दे चेरे ते दुख अते पैन दियां अक्खाँच इर्खा परया तरस्कार इस तरहां पहलना कदे किसे राजपूतिस्त्री ने नहीं कीता, के राजकमारी खुद आपने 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 तुरका आगे पेट कर देवे। राणा सुर्जन माल बूले, नीलमा ने एक वारी अपने पिता दे चेरे वाल तक्या, ते फेर सिर्च कॉंद्यां मन ही मन बूली की मनुख कदे वी अपने चूठे अभिमान, अते तंग दिली तो निजात हासल नहीं कर सकेगा उसनु समझ ना आया क्यों किया खे, मैं जो क्याना चौदी हां क्यों समझ सकन गे फेर ओ अपने पिता दे पैरावल तक दी, हौली जेही बूली तो हाननु याद होवेगा के ए मंगोल कुझ वरे पहलां तो हड़ी वड़ी ती नू चुक के लै गई सान मेरे बारे जे तुसी होर कुझ नहीं समझ सकते ता एही कहके मननु समझा लै ना के तो हड़ी एक होर ती नू तुर्क चुक के लै गई नीलमा दे बोलाच निमरतासी ते लुक्या होया व्यंग कर दो भी एक अप्या व्यान तामा धन्या हो है लुक के लिए भी तुर्षी टुर्षी सान